समस्कार गार्मेंट उद्योग में कपड़ा उद्योग में यानि परिधान उद्योग में जो भी कपड़े बनाये जाते हैं उसमें ठेड जो है वो बैकबोन का रोल निभाता यानि धागा ये धागा जिसकी सहायता से तरह तरह के सिंपल यों आधुनिक गार्मेंट का निर्मान की अधाग है अगर ये धागा नहीं रहे तो नट पॉस्पल टू में एनी गार्मेंट यानि गार्मेंट बनाना बहुत मुस्किल है आगे हो सकता है भविश्य में कोई ऐसी टेखनोलोजी आ सकती ह जो बिना धागे के भी कफड़ा बना दे मगेट अभी की तक यह फोसिबल नहीं है साथर्डी ओ से परिधान उद्योग में राम के जमाने से भी सुई धागे का इस्त्रेड किया जाता था यानि कि कई हजार बरसों से धागे का रोड है कप्ड़ा बनाने कि अब धागे की परिभाशा है यानि थेड की परिभाशा क्या है जो फाइबर होते हैं तरह-तरह के फाइबर्स जैसे नैट्रूराल फाइबर मान्मेड फाइबर तरह तरह के फाइबर को एकत्रित करके उसको सीधा करके आधुनिक मशीनों की सहाइता से थ्रेट बनाएगा जो कपड़ा उद्ध्योग के लिए बहुत जरूरी यानि कपड़ा उद्ध्योग से ले करके चूट उद्ध्योग बैक बनाना यानि की बेल्ट बनाना यानि की चूटे बनाना जो भी कभर बनाना तकिया रजाई गद्धा बनाना सम्मे थ्रेट का रोल कि यानि पषागा आग मनुश्य के जिन्दगी से हूँगा है ह तो आये साथ हुझ जानते हैं कि जो है कि त्रेड कितने प्रकार के होते हैं और बैसिकली जो स्थ्राड होते हैं वह दो प्रकार किते एक नाचुमल फाइबर के द्वारा निर्मित थ्रेड दूसरा मैंमेड फाइबर के द्वारा निर्मित थ्रेड तो साथियो नाचुमल फाइबर में जो थ्रेड आते हैं वो जो है कुल्च पांच छे किसम के जैसे जैसे कॉटन का आरेंडी थ्रेड उसके बाद य्लीलम फ्रेड के बाद रेसं के त्रेड जो इंपरोडरी करने के काम है कि के फलनका थ्रेड यानि भेड द्रॉरपd किया जाता है ऐसा उसका भी ट्रेड कि डैनल रात्र यानीकि लौन धेला यigh कि आप जिससे बैग बना चूम और आ में अपने सनई सुना होगा जो ताला प्रें भॉबया जाता है इसे पटक पटक करके रेसे निकाले जाते हैं और उन रेसों की सहायता से पत्ले चाध्य बनते हैं जिसकी सहायता से रसी बही biz आप उन रसीयों का उप्योग भी किये और यहां भी वो रसियां आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो कुल छे प्रकार की नेचुनल फाइबर थ्रेड होते हैं और मैंमेंट फाइबर फ्रेड जो है वह बहुत तरह क्यों पॉलिएस्टर फ्रेड जो अक्सर गार्मेंट स्टीकिंग के काम में शूपन पॉलिएस्टर रियॉन फ्रेड वाटर सालेबल फ्रेड यानि कि इसकी सहायता से कहीं भी गेदर का नर्मान किया जा सकता है और बाद में धुलाई के दोरान यह गल जाता है खतम होता है वाटर सालेबल यानिकी पानी के अंदर घुलने वाल लेलाहीन इस्ते जिससे बांबने पीजलास्टिक का काम किया जाता है कन्साई को क्टाब्वuti यानि अंग्रेजों के जमाने से ओनी और मूसलिम सासन थे अब कर माले थे खड़ाई प्रवाद उबर में पढ़ाई और विडिंग का काम के अधाता है उसका से एक बड़ी जो समझ्या आती है कि आज कि सभी लोग भागे के बारे में तो जान जाते हैं अगर पूछो तो बताते हैं सर्टू प्लाई और थ्री प्लाई का लेकिन यह कितने टैक्स का होता है यह जानना बहुत हुद है टैक्स यानि एक ग्राम इस उपर टू बन टैक्स सिंप एक ग्राम धागे का वजन यह एक क्योंकि साथि यो धागे को मीटर में ना पना बहुत जादा क्रिटिकल इसलिए कुछ बुद्धी जीवे इनने इसका एक परिमाप बना दिया एक सूत्र बना दिया एक घाग एक ग्राम धागा रासाइन कर गला पर तो लिए और व हमारे स्टीचिंग में काम आता है सक्यों टू प्लाई टू प्लाई एटीन टैक्स जो कोन में आता है कोन 5000 मिटर और यह वाला जो धागा होता है सक्यों यह आपको पता ही है यह करीब सब्सक्राइब है पस क्वेशा टी टक्स जो टेक्स अर किसी अरुका अज़ागा 52 प्लाई के काम में आता है पीर स्तार्ट हो जाता है और मजबूत 13-30-40-15-70-70-90-105-120-135-150-180-303 थागा जोता सिलने वाला बनाने वाला वो 250 का भी हो सकता है 90 का भी हो सकता है 180 का भी होता है एज पर रिक्वार्मेंट आप दो पोड़ाट तो सथी वह आज आपने टैक्स के बारे में जाना जो लिखा रहता है अंदर में 21 यानि कि वह रिल जो होती है मैं इसमें दे दिया हूं पिक्चर्स जो नीचे का जिस पे लपेटा जाता है धागा वह 10 ग्राम का होता है और जो कौन होता है माल लीजिए 124 ग्राम का है तो 10 ग्राम आप निकाल देंगे तो 114 ही पच्टे एक सो चौदा यानि की लंशम 18 टैक्स का धागा होता है और इसी प्रकार से 10 और 10 ग्राम निकाल करके धागे का वज़न अगरम नाप लेंगे तो आपको इस जट कल्किलेशन एक ग्राम ही जरुदर होगा 18 टैक्स का होगा या 21 टैक्स का होगा तो आपका यह जुरूरी नहीं सक्षिए ओक और टूफलाई में तेक्स इतना होता है डी प्लाई में भी टैक्स हो सकता है का म्या ज्यादा एस पर रिकॉर्मेंट की साब हैं तो मैं पिक्चर कर दिया हू कि आप इसको अच्छी तरह से समझने की कोजिए कि फिल कल मैं दूसरा कुछ अच्छी जाने का रही हुआ थैंक्यू बेरी मेच साथ